Hello everyone, let's start with question number 7. So in this it says without adding, find the sum. अब हो कह रहे है कि without add करे, आपको sum निकानना है, इसको add करनना है. तो अब यहाँ पे देखो, एक तो condition होगी आपके पास कि आपके consecutive odd numbers होने चाहिए. consecutive odd numbers का मतलब क्या समझाते है? कि एक के बाद एक odd number होना चाहिए और line-wise होना चाहिए. ऐसा ने कि 1 प्लस 5 प्लस 9 बोल रहे हैं कि आप add करो, जो मैं method आपको बताने वाले हैं. उसके लिए मैं बोल रहे हो आपको. तो consecutive odd numbers होने चाहिए. और starting का से होनी चाहिए उनकी 1 से. 1 से लेकर जितने मर्जी number हो, odd numbers होने चाहिए. Line-wise. अब आपके पास है 1, 3, 5, 7, 9. तो बस आपने क्या करना है? numbers count करो कि कितने numbers हैं आपे. 1, 2, 3, 4, 5. पांच number है. पांच का square करो. आपका answer कितना आ रहे है? 25. अब आप चाहिए manually add करके देख लो एंच सबको. आपका जो answer आएगा वो 25 आए. ठीक है? अब next पे आते हैं. Next में आपको क्या करना है? बस numbers count करो. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 का square कर दो. 10 का square कितना हो गया? 100 हो गया? Next पे आओ. अब 19 तक कितने थे हमारे? 10 थे? 10, 11, 12. मतलग total numbers कितने हैं? 3rd. 3rd part में 12 है. 12 का square कर दो. 12 का square कितना होता है? 144. So, this is your answer for question number 7. Thank you for watching this video. Please like, share and subscribe to our channel. Thank you.